हाय फ्रेंड्स, कई लोग मुझसे बार बार hyalugel का रिव्यू करने की रिक्वेस्ट करते हैं। Basically Hyalugel is hyaluronic acid gel. Hyaluronic acid gel के बहुत यूजेस हैं। ये एक anti ageing एजेंट है, एंटी रिंकल एजेंट है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है, स्किन में पानी की मात्रा को बढ़ाकर उसकी इलास्टिसिटी को बढ़ाता है और उसको हाइड्रेट रखता है। इसका उपयोग एक्जिमा और एलर्जी को ठीक करने के लिए भी स्किन डिजीजेज में किया जाता है और आँखों के आसपास की सूखी स्किन को हाइड्रेट करने के लिए और उस पर से फाइन लाइंस हटाने के लिए भी किया जाता है। लेकिन इसका सबसे ज़्यादा उपयोग एज अ मॉइस्चराइज़र और एंटी रिंकल क्रीम के तौर पर स्किन केयर प्रोडक्ट्स बनाने वाली इंडस्ट्री में किया जाता है। सबसे पहले आपको जानने वाली बात यह है कि hyaluronic acid सबसे अच्छा काम सीरम के रूप में करता है और इसे हमेशा मॉइस्ट या गीली स्किन पर ही लगाकर ऊपर से मॉइस्चराइज़र लगाना चाहिए। Hyaluronic acid जेल या सीरम को कभी भी सूखी स्किन पर नहीं लगाना चाहिए। जब आप स्किन को गीला करके hyaluronic acid serum लगाते हो तो ये पानी के मॉइस्चर को स्किन के अंदर लॉक करके या पकड़ के अंदर तक पहुंचाता है। लेकिन यदि आप इसे सूखी स्किन पर लगाओगे तो ये स्किन के अंदर का पानी या मॉइस्चर उसको बाहर खींचकर स्किन को और सुखा देता है। इसको एंटी रिंकल क्रीम या मॉइस्चराइज़र की तरह आँखों के आसपास और फेस पर यूज़ करने का सही तरीका है कि आप फेस वॉश करने के बाद अपने फेस पर पानी का हल्का सा स्प्रे करें, उसके ऊपर hyaluronic acid सीरम लगाएं, फिर ऊपर से अच्छा ऑयल बेस्ड मॉइस्चराइज़र या क्रीम लगा लें। अब कई लोग ये पूछते हैं कि क्या हम hyaluronic acid अपने लिप्स को मोटा करने के लिए यूज़ कर सकते हैं? उसका जवाब है हाँ। मैंने अभी आपको जो फेस के लिए बताया है वैसा ही आप लिप्स पर भी कर सकते हो। और दूसरा, लिप्स में इसके इंजेक्शन को डॉक्टर के द्वारा फिलर के रूप में लगवाकर, जो आजकल बहुत सारे एक्टर्स और मॉडल्स रेगुलरली करते हैं। जिन लोगों के आईब्रोज के ऊपर, लिप्स के ऊपर या चिन की साइड में गहरी लाइंस बन जाती हैं, वे लोग भी इन लाइंस में hyaluronic acid फिलर के इंजेक्शन लगवाकर उन्हें हटा सकते हैं। लेकिन आपको यह भी जानना चाहिए कि इन फिलर्स का इफ़ेक्ट छः महीने तक कम होने लगता है, इसलिए इस इंजेक्शन को बार-बार लगवाना पड़ता है। वैसे तो hyaluronic acid क्रीम, जेल और सीरम तीनों रूप में मिलता है, लेकिन जैसे मैंने बताया है ये सीरम के रूप में सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। बाज़ार में ये सीरम काफ़ी महंगी मिलती है, इसलिए मैं आपको hyaluronic acid सीरम घर में ही बनाने का आसान तरीका बता देती हूँ। पहले आपको इंटरनेट से या किसी फार्मेसी केमिस्ट से cosmetic grade high molecular weight hyaluronic acid powder लेना होगा। उसके साथ DISTILLED WATER की एक बॉटल और एक छोटी बॉटल प्योर ग्लिसरीन लेना होगा। अपने घर पर एक साफ कांच की बॉटल लें, उसमें आधा चम्मच hyaluronic acid powder, एक चौथाई कप DISTILLED WATER, एक चौथाई टीस्पून ग्लिसरीन डालें। फिर उस बोतल को टाइट बंद करके खूब अच्छी तरह से हिलाएं। Hyaluronic acid एकदम पानी में नहीं घुलता है, इसलिए एक बार अच्छी तरह हिलाने के बाद आप इस बॉटल को रात भर के लिए फ्रिज में रख दें। सुबह तक ये एसिड पानी को सोख लेगा और बॉटल को अच्छी तरह हिलाने पे आपके पास एक अच्छा स्मूथ सीरम तैयार हो जाएगा। इस सीरम को आप सुबह शाम पंद्रह दिन के लिए यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि अब आपके पास सीरम बनाने की सारी चीज़ें हैं, आप हर पंद्रह दिन में फ्रेश सीरम बनाकर यूज़ कर सकते हो। दोस्तों, आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है और जो मैंने आपको अपने घर पे hyaluronic acid serum बनाने का तरीका बताया है उसको बनाकर आप अपने घर में आराम से hyaluronic acid serum का इस्तेमाल रोज़ाना कर पाएंगे। Thank you.